कहते हैं जाको राखे साइयां मार सके ना कोई। जी हाँ, यूपी के नोएडा से इंसानियत को शर्मसार करने वाली एक खबर सामने आई है। नमस्कार, आप देख रहे हैं News1today, मैं आपके साथ निकिता शर्मा। आपको बता दें, यूपी के नोएडा से एक बड़ी शर्मसार करने वाली खबर सामने आई है, जहां करीब 5 से 6 दिन का एक नवजात शिशु नाले में पड़ा हुआ मिला। सूचना के बाद मौके पर वहां पर पुलिस ने शिशु को बाहर निकाला और मासूम की स्थिति खराब होने पर उसको अस्पताल में भर्ती करवाया, जहां पर बच्चे का इलाज चल रहा है। दरअसल 15-16 सितंबर की रात को थाना क्षेत्र फेज 3 पुलिस को सूचना मिली कि एक नवजात शिशु सेक्टर 66 के पास नाले पर पड़ा मिला है। सूचना के बाद तत्काल ही पुलिस मौके पर पहुंची तो पाए कि बच्चे की उम्र करीब 5 से 6 दिन की ही लग रही थी। लोगों ने बताया कि बच्चा सेक्टर 66 के पास नाले में पड़ा हुआ था। किसी ने बच्चे के रोने की आवाज सुनी तो देखा कि एक छोटा बच्चा जैसे कुछ नाले के पास पड़ा हुआ था। इसके बाद पुलिस ने बच्चे को वहां से निकाला। आपको बता दें, नवजात शिशु को अपनी अभिरक्षा में लेकर बच्चे की नाजुक स्थिति को देखते हुए उसको तत्काल सेक्टर 71 के कैलाश सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल में भर्ती कराया गया। जिस समय रात में बच्चे को भर्ती कराया गया, आपको बता दें उस समय बच्चे की हालत काफी ज्यादा नाजुक पाई गई थी। बच्चा काफी रो भी रहा था और उसे बुखार भी था, लेकिन पुलिस ने इस कार्य में काफी तत्परता दिखाई और बच्चे को एक बेहतर अस्पताल में भर्ती करा दिया। आपको बता दें, पुलिस मौके पर मौजूद रहकर अपनी उपस्थिति में शिशु का सघन उपचार कराया जा रहा है। बच्चा अभी खतरे से बाहर है। फेज 3 थाना प्रभारी ने हमें बताया कि 5 से 6 दिन का मासूम बच्चा वहां पर उनको मिला। तत्परता दिखाते हुए उसे एक बेहतर अस्पताल में भर्ती कराया गया। रात में बच्चे की हालात नाजुक थी, लेकिन अब वह खतरे से काफी ज्यादा बाहर निकला हुआ है, लेकिन अभी भी उसका इलाज चल रहा है। वहां पर बच्चे को कौन छोड़ कर गया, इस पर अभी पूरी गहन तरीके से जानकारी नहीं मिली है। वहीं अभी वैधानिक कार्रवाई इस मामले पर पूरी की जाएगी। दरअसल ऐसा ना जाने कितने मामले सामने आए हैं जो बार-बार इंसानियत को शर्मसार कर देते हैं। आपको बता दें कि एक मामला 18 सितंबर साल 2022 में औरैया से सामने आया था, आपको बता दें, सायल थाना क्षेत्र का प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पीएचसी से तकरीबन 100 मीटर पर नाला है। वहीं पास में ही पीएचसी की ओर से जाने वाले मार्ग किनारे लहरापुर गांव के रहने वाले यूनुस खान की जूता चप्पल की अपनी एक खुद की दुकान है। दुकान से निकलकर वह किसी काम के लिए आगे बढ़े तो किसी बच्चे के रोने की आवाज सुनाई दी। यूनुस खान ने बताया कि नाले में पानी कम होने की वजह से बच्चे का सिर ऊपर की तरफ था, जिससे उसकी जान बच गई। नाले में पड़े बच्चे में हरकत देखकर उसका दिल दहल गया और उसने जल्द ही बच्चे को निकालकर अस्पताल पहुंचाया। इसी बीच पुलिस भी अस्पताल पहुंच गई और पूछताछ की। वहीं लोगों में भी तरह-तरह की चर्चाएं होती रहती हैं। आपको बता दें, किसी ने कहा कि कोई बिना ब्याई मां लोकलाज के डर से बच्चे को नाले में फेंक गई। कुछ लोग वहां संभावना जताते हुए बताते रहे कि जन्म के बाद कोई हरकत ना होने पर मरा हुआ समझकर बच्चा नाले फेंक दिया होगा, लेकिन जीवित होने की वजह से कुछ देर बाद उसने हाथ पैर हिलाना शुरू किए हो। यूनुस ने कहा, कुछ, कुछ भी हो, खुदा के नेक बंदा बनकर पहुंचे यूनुस ने बच्चे को नई जिंदगी दी। थाना अध्यक्ष पंकज मिश्रा ने बताया कि जांच की जा रही है। पीएचसी में प्राथमिक उपचार के बाद बच्चे को जच्चा बच्चा वार्ड औरैया जिला चिकित्सालय में भर्ती कराया गया। बच्चा चिकित्सकों की देखरेख में है। पता लग, पता लगाया जा रहा है कि आखिर किसने नवजात को नाले में फेंक दिया। वहीं एक और मामला आपको बता दें जो जबलपुर से आया था। आपको बता दें, जबलपुर लोको तलैया से लगे रेलवे क्वार्टर के पास एक नवजात शिशु का शव पाया गया था। शव के मिलने से पूरे इलाके में हड़कंप मच गया। नवजात शिशु के शव की जानकारी स्थानीय लोगों ने सिविल लाइन थाना पुलिस को दी, जिसके बाद थाना प्रभारी रमेश कौरव सहित टीम पहुंची और शव का पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए मेडिकल कॉलेज भेज दिया गया। आपको बता दें, रेलवे क्वार्टर में रहने वाले अमरनाथ ने बताया कि पड़ोस में रहने वाली महिला आज सुबह घर के बाहर झाड़ू लगा रही थी, तभी उसने देखा कि नाले में एक मृत शिशु पाया गया है। ये जानकारी उन्होंने पड़ोस में रहने वाली महिलाओं को दी, जिसके बाद हम लोगों ने सिविल लाइन थाना पुलिस को सूचना दी। जिस जगह नवजात शिशु का शव मिला वहां से आधा किलोमीटर दूर लेडी एल्गिन अस्पताल भी है, जहां रोजाना कई महिलाओं की डिलीवरी होती है। सिविल लाइन का रेलवे क्वार्टर एरिया शहर से थोड़ा आउट में है। संभावना बताई जताई जा रही है, सूना क्षेत्र देखकर अज्ञात लोगों ने नवजात शिशु का शव नाले में डाल दिया है। सिविल लाइन थाना प्रभारी का कहना है कि नवजात को किसने नाले में फेंका, इसकी पतासाजी की जा रही है। इसके अलावा आसपास के अस्पतालों से भी संपर्क किया जा रहा है। छोटे बच्चे में सांस संबंधी परेशानियां काफी ज्यादा पाई जाती। अब आपको बता दें कि क्या क्या ऐसी बातें होती है जो छोटे बच्चे में अक्सर पाई जाती है। दुनिया में हर माँ बाप को सबसे ज़्यादा खुशी उस वक्त होती है जब उसका बच्चा इस दुनिया में आता है। उस समय से लेके उन्हें अपने बच्चे के स्वास्थ्य को लेकर बहुत सी बातें मन में आती हैं। आज हम आपको बताते हैं कि नवजात बच्चों के स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के बारे में। नवजात बच्चों को स्वास्थ्य समस्या होने का खतरा सबसे ज्यादा होता है। कई बार ऐसी समस्या गर्भ से ही होती है, बाकी उनके पैदा होने की प्रक्रिया पर भी निर्भर करता है। शुरुआत में नवजात को मशीनों में रखा गया या फिर वह ऑपरेशन से हुआ, और काफ़ी सारी बातें भी उसके स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। नवजात में सांस से लेकर काफ़ी सारी समस्याओं के कारण भी बताए जाते हैं। इस वीडियो में आज के लिए इतना है। वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। देखते रहिए मेरे साथ News1Today.